चर्चित फिल्म निर्माता और निर्देशक विनोध कापड़ी ने रवीवार शाम अपने सोशल मीडिया से एक वीडियो पोस्ट किया जो काफी चर्चा में रहा वीडियो में देखा जा सकता है कि एक 19 साल का लड़का रात करीब 11 बजे अपने घर की तरफ दोड़ते हुए भागे जा रहा है विनोध कापड़ी से बाचित के करम में शक्स ने बताये कि उसका नाम प्रदीप महरा है जो उत्राखन के अलमोडा जिले का रहने वाला है और वर्तमान में नोईडा के मैक डॉनल कंपनी में काम करता है जब विनोध कापड़ी ने लड़के को गाड़ी से घर तक छोड़ने का ओफर दिया तब लड़के ने यह कहते हुए मना कर दिया कि उन्हें सेना में भरती होना है इसलिए रोज शिफ्ट खत्म करने के बाद वो घर दोड़कर ही जाते है विनोध कापड़ी ने वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा नोईडा की सड़क पर कल रात बारा बजे मुझे ये लड़का कंधे पर बैक टांगे बहुत तेज दोड़ता नजर आया मैंने सोचा किसी परिशानी में होगा लिफ्ट देनी चाहिए बार-बार लिफ्ट का ओफर किया पर इसने मना कर दिया वजह सुनेंगे तो आपको इस बच्चे से प्यार हो जाएगा सोशल मीडिया पर कापड़ी के एक वीडियो को काफी पसंद किया जा रहा है लोग इस शक्स के जज़बे को सलाम कर रहे हैं झाल झाल